तो साथियों हमारे पास पसु को खिलाने के लिए ये देखे सूखा चारा है जिसमें हम लोग जो धान की कटाई होती है उसका जो मतलब कि रफेज होता है जिसे हम लोग कुट्टी बोलते है वह हमने लिया है यह तग्रीबां 2,5 कG का सपास का है फिर हमारे पास हरे चारह में अभी हमारे पास दूब भी जो घास होती है हरी घास के रूप में अभी वो अभी लेवल है इसके कुछ दिनों के बाद हमारे पास बरसीम भी अभी लेवल हो जाएगा और यह देखे इसमें हमने सरसो का खल डाला है सरसो का खल जब अच्छे तरीके से फूल जाएगा तो हम इसमें डालेंगे तो भी रेड़ी है और दाना में हमारे पास ये देखे दाना में हमारे पास ये इसमें हमारे पास है चना है मुंग है मसूर है और एक दो दलहन चीजें और है यानि कि ये जो अनाज है इसमें सारा मतलब कि दलहन चीज को एड़ किया गया है जिसमें चना साइध मुझे पता नहीं है प्रटकन फर्म चना इसमें है मुंग हैं और मसूर है और भी हमारे पास जो दाना है वह हम आपको दिखाएंगे अग्धिए डलहन वाला जो अनाज था वह हमने इसमें डाल दिया है और अब हम इसमें मिक्स करने जा रहे हैं चोकर यह चोकर तकरी अनाज के रूप में हमारे पास यह करें इसमें हमने गेहूँ और मक्के के देली होता है वो हमétat उपियोग मिलिया है और में जो अर्मक्क मिला हुआ तो आधह केजी ए सब्सक्राब करें डलहनगी तह था वो और 휩ांगी है और जो म के काट और मिक्चर था वो यानि एक केजी हो गया और हमे तीन सो ग्राम के में हमने इसमें चोकर मिलाईया है ति यानि की एक केजी फ़् 무대 से 24 जब्त हम कॉन धाना अभी खिला रहे हैं यह पाच केजी का था और छे केजी का है और हमने इसे लगभाग खट्म कर दिया है थोड़ा सा और बचा हुआ है तो 20 ग्राम इसको यह बोई बी जो कि मिंदल मिक्चर आती है उसे भी हम डालेंगे इसमें हाँ कि इसमें हो गया और हुरह को हमने लिक्ला को डिया है इसमें और आव यह सर्सों का खल आ Been कि हम लोग बनाते हैं तो कीचन वेज्ट होता है schon फिरीशे में मर्तर छिलका हो गया पतगवी हो गया और कुछ फूरुट्स का मतलब कि हो गया यह हमारे पास है सार्सो का खाले यह देखिए इविलेव्ल है तो इसको वी हम अपने ثانि में मिक्स कर देते हैं सार्सो के खल के साथarte और यह देखिए पानी हमने डाला इसमें और अब इसको मिलाएंगे अब हुआ कि एक बार में यह गाय पूरे इस सानी के प्रकरन को एक बार में यह खा जाएगे हाला कि दिखने में यह छोटी गाय है बट यह खाना बहुत ज्याद क्योंकि इसका पेट भी बड़ा है इतना अगर आप जो हमने इसमें जो जो दाना और दलिया जो आपको बताया हमने अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो गाय है वो लगतार दूद भी देगी और दूद के साथ में सही टाइम पे यह सीमें भी पड़ जाएगी इसको क्योंकि यह तीन महीने के बाद हीट में आ जाएगी और फ़स्ट हीट छोड़के सेकंड हीट पर हम सीम भी कर देंगे यह जाएगी और दूद भी देती रहे गया मात्रे लास्ट में हम इसे दो महीना के लिए छोड़ेंगे ड्राइम ने ले जाएगे और उसके बाद बाद देख दी है यह हमारे तरस देख दी रही है अब थंड का मौसम है इसलिए हम लोग जादा इसमें पानी नहीं डाल रहें सुखा-सुखा इंखिला रहें क्योंकि जब ज़्यादा पानी का अंस इसने जाएगा तो पशू पेशाब ज्यादा करती है इसके वज़ा से थोड़ा ठंड में परहेज करना पड़ा रहा है नहीं तो यह इसमें हम एक्स्ट्रा पानी डालेंगे उपर से 20 लीटर गर्मी के टाइम में और वह बिल्कुल भैस की तरह मुह डुबा डुबा कर खाएगे तो यह देखे पुरी तरीके से हो गया है रेड कि लिए से पाटी हुः